क्या आपने कभी सोचा है कि जो टॉपर होते हैं वो कैसे पढ़ते हैं? कि उनका रैंक फर्स्ट आ, आ जाता है, रैंक सेकंड आता है, रैंक थर्ड आता है और वो हर एक एग्ज़ाम में टॉप नहीं करते हैं। अगर आप उनको तय उनको अच्छे से स्टडी करेंगे तो वो आप ही के जैसे एवरेज स्टूडेंट होते हैं, फिर भी वो NEET के अंदर रैंक कैसे लेके आते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आप अगर ऐसे पढ़ लोगे तो आप भी रैंक होल्डर कहलाओगे। और वीडियो ये लास्ट तक देखिएगा ताकि आप सीख पाएं कि टॉपर कैसे पढ़ते हैं और आपको भी टॉपर की तरह ही पढ़ना चाहिए ताकि आप भी रैंक प्रोड्यूस कर पाएं। ए I R one से लेके ए I R hundred के बीच में आपका नंबर आए और आप ड्रीम मेडिकल कॉलेज को अचीव कर पाएं। तो आज हम टॉपर स्ट्रैटेजी शेयर करेंगे और ये वीडियो जो है बहुत सारे स्टडी करने के बाद बनाई जा रही है, काफ़ी स्टडीड टाइप की वीडियो है ताकि आप सबको एक अच्छा गाइडेंस मिल सके और आप अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज को प्राप्त कर सके। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि टॉपर्स स्ट्रैटेजी जो है आपका, मेरा मेन एम ये है कि आपका भी रैंक फर्स्ट से लेके हंड्रेड के बीच में आए, आपका भी रैंक फर्स्ट से लेके हंड्रेड के बीच में आए। तो पहला सबसे इंपॉर्टेंट रूल ये है कि equally divide time for the three subject physics, chemistry, bio. जितना भी आप पूरे दिन में पढ़ते हैं, जितना भी आप पूरे दिन में पढ़ते हैं, हर एक सब्जेक्ट को बराबर बराबर हिस्से में बांटना जरूरी है, क्योंकि NEET में सफलता उसी को मिलती है जब तीनों सब्जेक्ट बहुत स्ट्रांग हो और तीनों सब्जेक्ट से क्वेश्चन तो आते ही आते हैं और तीनों सब्जेक्ट में एक अच्छा कमांड हो, तभी आप NEET में सफल कर पाएंगे, सफलता हासिल कर पाएंगे। बहुत बार ऐसा देखा जाता है कि बच्चे जो हैं फिजिक्स अगर उनका वीक है तो फिजिक्स ही करते रह जाते हैं, जो स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है केमिस्ट्री उसे छोड़ देते हैं, जो स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है बायो वो छूट जाता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपका अगर आपका कोई भी सब्जेक्ट कमजोर हो या स्ट्रांग हो, उसको दरकिनार नहीं करना है, स्ट्रांग को भी दरकिनार नहीं करना है। ऐसे मैंने बहुत सारे किस्से देखे हैं, सुने भी हैं कि अगर कोई सब्जेक्ट वीक है और उसको स्टूडेंट बहुत ज़्यादा टाइम दे देता है तो वो सब्जेक्ट तो स्ट्रांग हो जाता है, जो पहले से स्ट्रांग सब्जेक्ट है वो वीक हो जाता है। तो ऐसा नहीं करना है, आप स्ट्रैटेजी का पालन करिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों को इक्वल में डिवाइड करिए। सेकेंड इंपॉर्टेंट टिप्स है study for at least thirteen to fifteen hours in a day.
जब तक आप ज्यादा नहीं पढ़ेंगे तो ज्यादा कवर नहीं कर पाएंगे, ज्यादा कवर नहीं कर पाएंगे तो ज्यादा अंक हासिल नहीं होगा, और ज्यादा अंक हासिल नहीं होगा तो ए I R one से हंड्रेड के बीच में कभी भी नहीं आएंगे। तो आपको ज्यादा पढ़ना ही पड़ेगा। मैंने Dr S K Singh के चैनल पे एक वीडियो बनाई है कि कैसे अपने सीटिंग हैबिट्स को इंक्रीज करें, कैसे अगर आप आठ घंटा, नौ घंटा, दस घंटा पढ़ रहे हैं तो इसमें कैसे उछाल आए और आप जो है तेरह से पंद्रह और सोलह और सत्रह घंटा तक पढ़ सकें। उस वीडियो को आपको जरूर देखना चाहिए। वहां पे साइंटिफिक और प्रूवन तरीके से मैंने बताया है कि कैसे आपको स्टडी आवर्स को बढ़ना, बढ़ाना चाहिए। आप अगर पहले से ही पढ़ रहे हैं, ठीक है, पहले से ही पढ़ रहे हैं तो दैट्स ग्रेट. अगर आप नहीं पढ़ रहे हैं तो आपको कम से कम तेरह से पंद्रह घंटा पढ़ना अनिवार्य है, और जब तक ये नहीं पढ़ेंगे तब तक आप NEET में सफल नहीं हो पाएंगे। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि क्या होता है कि हम स्ट्रैटेजी वीडियो तो देख लेते हैं, बहुत उत्साहित हो जाते हैं और एक पूरे मंथ का, पूरे वीक का, पूरे दिन का प्लानर सेट कर लेते हैं जो रियलिस्टिक नहीं होता है। आप मान लीजिए आठ से नौ घंटा पढ़ रहे हैं और प्लान बना रहे हैं स-, दस से पंद्रह घंटा का, तो ये कभी भी नहीं होगा। इसलिए रियलिस्टिक प्लान को बनाना ब-, ब-, जरूरी है। तो टू डू लिस्ट बनाइए कि आज मुझे फिजिक्स में क्या करना है, आज मुझे केमिस्ट्री में क्या करना है, आज मुझे बायो में क्या करना है। मेरे पास पांच घंटा फिजिक्स को है, पांच घंटा केमिस्ट्री को है और बायो बहुत स्ट्रॉन्ग है तो चार घंटा है, चौदह घंटा मेरे को पढ़ने के लिए है। तो चौदह घंटा मेरे पास पढ़ने के लिए है, तो मुझे इस चौदह घंटे को कैसे यूटिलाइज करना है, इस पांच घंटे में मुझे फिजिक्स में क्या करना है, इस पांच घंटे में केमिस्ट्री में क्या करना है, इस चार घंटे में केमिस्ट्री में क्या करना है। रियलिस्टिक टारगेट पे फोकस करना है। ऐसे नहीं कि आप बहुत सारा आर्ट्स का बना लिया और उसका कुछ फायदा है ही नहीं, तो इसलिए करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि वीकली टारगेट बनाना है। आप मंडे से शुरू करिए पढ़ना और मंडे से शुरू करके आप सैटरडे तक, अ, खत्म करेंगे और संडे को एनालाइज करिए खुद से, संडे को एनालाइज करिए, एनालिसिस करिए खुद से कि मैंने मंडे टू सैटरडे क्या पढ़ा है और मैंने अपना जो वीकली टारगेट है वो वीकली टारगेट पूरा करा है कि नहीं करा है, इस पे आपको काम करना है। तो मंडे टू सैटरडे अपनी पढ़ाई का ट्रैक रखें कि मुझे फिजिक्स में कम से कम ट्वेल्थ क्लास को खत्म कर देना है एक वीक में, अब तो ऐसे पढ़ना पड़ेगा, और इलेवेंथ को खत्म कर देना है। तो आप क्या आपने खत्म किया, कौन से चैप्टर छूट गए, प्रॉपर एक एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। And the self analysis is very important. जब तक आप एनालिसिस नहीं करेंगे आप अंधेरे में पढ़ते रह जाएंगे, आपको पता नहीं चलेगा कि कब एग्जाम आ गया। तो you have to analyse, uh, per weekly analysis करना बहुत जरूरी है।
चौथा सबसे इंपॉर्टेंट, अ, मंत्र है कि stick your plan and track your progress. अब क्या होता है कई बार कि जब हमारा परफॉर्मेंस डाउन होने लगता है, हम कोई मॉक टेस्ट देते हैं और मॉक टेस्ट में अच्छा नहीं कर पाते हैं, तो हम अपने दोस्तों से बात करते हैं, पूछते हैं कि यार तुम कैसे पढ़ते हो जिससे तुम्हारा बहुत अच्छा, अ, अंक हासिल हो रहा है और मेरा नहीं हो रहा है। तो उसके प्लान के अकॉर्डिंग अपने प्लान को चेंज कर लेते हैं। आप अपने प्लान को बिल्कुल मत चेंज करिएगा, क्योंकि आपका प्लान जो है NEET के टॉपर्स देखने वाले हैं, ठीक है। तो आप अपने प्लान पे स्टिक रहिए, आप अपने प्लान पे फोकस रहिए और आपका प्लान सबसे बेहतरीन प्लान है। और अपने प्रोग्रेस को ट्रैक करना इंपॉर्टेंट है ताकि आपको पता चल सके कि आप किस दिशा में पढ़ रहे हैं। जब तक आप अपने प्रोग्रेस को ट्रैक नहीं करेंगे, आपकी गलतियों का एहसास नहीं होगा, आप किस दिशा में पढ़ रहे हैं ये एहसास नहीं होगा, तो काम कैसे चलेगा। तो प्रोग्रेस को ट्रैक करना इंपॉर्टेंट है कि कितना छूटा है, कितना मैंने कंप्लीट किया है, ये मेरे पास टाइम है और ये मेरे पास टॉपिक है, इसको क्या मैं इस टॉपिक को इतने टाइम में कंप्लीट कर पाऊंगा या कर पाऊंगी। जब तक ये वाला हैबिट डेवलप नहीं होगा आप अच्छा नहीं कर पाएंगे। पांचवा इंपॉर्टेंट है कि पांचवा जो टॉपर सबसे ज्यादा यूज करते हैं, जितने भी टॉपर्स के इंटरव्यू देखेंगे तो वो बताते हैं कि हमने एनसीईआरटी बुक को बिल्कुल चार्ट रखा है, 20 से 25 बार 40 बार पढ़ा है, हर एक डायग्राम, हर एक टॉपिक, हर एक लाइन मुझे याद है। तो stick on NCERT book first, है ना। आपको एनसीईआरटी बुक पे स्टिक रहना है, जो भी आपने नोट्स बनाए उस पे बिल्कुल स्टिक रहना है, दूसरे के नोट्स से नहीं पढ़ना है। फॉर्मूला जो नोट्स आपने बनाया है, जो पीवाईक्यू किया है फिजिक्स का 15 साल का, हर एक क्वेश्चन का जो फॉर्मूला लिखा है, क्योंकि मैंने एक वीडियो में बनाया बताया है कि आपको फिजिक्स में कैसे इंप्रूव करना है, उसमें मैंने बताया था, उस वीडियो को अगर नहीं देखा है तो देखिएगा कि पास्ट 15 इयर्स के जितने भी फिजिक्स के क्वेश्चंस हैं, हर एक क्वेश्चन वाइज फॉर्मूला का नोट बनाइए और मॉक टेस्ट दीजिए। और पीवाईक्यू जो मॉक टेस्ट आपने दिया है या पीवाईक्यू का जो टेस्ट दिया है उसका जो मिस्टेक है या जो आपको क्वेश्चन नहीं आता है या आपको लगता है ये एनसीईआरटी से बियॉन्ड है, तो उसको भी एक नोटबुक पर रखना है। तो ये, ये इस स्टफ है, ये कंटेंट है, इसी कंटेंट को आपको पढ़ना है। एनसीईआरटी की बुक, अपना जो बनाया हुआ नोट्स, जो फॉर्मूला नोट्स बनाया है, और मॉक टेस्ट और पीवाईक्यू का जो नोट्स है, जो आप मॉक टेस्ट देते हैं, पीवाईक्यू करते हैं, जो आपको समझ में नहीं आता है क्वेश्चन, वो जो आपने लिखा है उसको रिवाइज करते रहिए। 6 लास्ट है बट लीस्ट नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है, plan for the mock test. Plan for the mock test, mock test जरूर दीजिए ताकि आपको पता चले कि आपकी कमी क्या है।
और मॉक टेस्ट कितना देना चाहिए? वीक में दो मॉक टेस्ट देना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं। अगर आप इससे ज्यादा देंगे तो मॉक टेस्ट का फायदा उठा नहीं पाएंगे। मॉक टेस्ट का फायदा कैसे उठा पाएंगे कि प्रॉपर एनालिसिस करना जरूरी है। जो आपने फिजिक्स अटेम्प्ट किया है, केमिस्ट्री अटेम्प्ट किया, बायो अटेम्प्ट किया है, जो क्वेश्चन नहीं आते हैं देखिए कि किस टॉपिक से हैं, कहां से पूछा गया है, किस प्रकार पूछा गया है। जब तक ये वाला हैबिट आपको डेवलप नहीं होगा आप अच्छा नहीं कर पाएंगे। इसलिए आप प्रॉपर प्लान करिए और प्रॉपर एनालिसिस करिए और उसका मिस्टेक नोट बना लीजिए, जो आपके क्वेश्चन नहीं हो रहे हैं उसको नोट डाउन करिए, ताकि अगला मॉक टेस्ट दे तो इसको रिवाइज करके जाए, तभी आपके मार्क्स इंप्रूव होंगे, नहीं तो नीचे की तरफ आना शुरू हो जाएगा। लर्न फ्रॉम मिस्टेक, हमें मिस्टेक से लर्न करना चाहिए। हम क्या करते हैं, आंसर ढूंढ लेते हैं, आंसर पढ़ लेते हैं और हम वहीं से सेटिस्फाई हो जाते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। तो आई थिंक uh, मेरे बताए हुए सारे बातों को आप फॉलो करेंगे और आप भी रैंक वन से हंड्रेड के बीच में आएंगे। और ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा, और एक लाइक तो बनता ही है। और इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरूर करिएगा, रेड कलर का बटन है उसे दबाइएगा, बेल आइकन को सेलेक्ट करिएगा, क्योंकि NEET निश्चय से NEET निश्चित। Thank you.